असलाम अलेकुम प्यारे बच्चों आज हम कविता पढ़ेंगे बाली यह धान की इस कविता के कवी डॉक्तर हनुमंत नाइडू डॉक्तर हनुमंत नाइडू मुल्ता तेलगो भाशी होने के बावजूद हिंदी कवी कहला है डॉक्तर नाइडू का जन्म साथ अप्रेल 1923 दुर्ग 36 गड़ में हुआ था पिता ऐसेस नाइडू सिचाई विभाग में नौकरी किया करते थे डॉक्तर नाइडू की सैक्ड़ कविताये वैंग लेक तथा शोध निभन देश भर की प्रमूख पत्र पत्री काओं में प्रकाशित हुए है डॉक्तर नाइडू की प्रमुख रचनाये जलता हुआ सफर, मेरी गजल, मशाल, नीला अंबर, साथी मेरा ऐसे बहुत सारी कविताये इनकी रचनाय कहलाती है आप गजलकार के रूप में प्रसिद हुए है प्रस्तुत कविता में खेती के महत्व और किसान के श्रम को अनमोल बताया गया है इस कविता में जो हम पढ़ने जा रहे है इस कविता में कवी ने खेती के महत्व और किसान की महनत को अनमोल जिसका कोई नमोल हो बताया है पहले हम इसे पढ़ लेंगे फिर उसके बाद में देखे ऊपर में दिया हुआ है सुनो और गाओ तो हमें इसे गीप की तरह गाना भी है और पढ़ना भी है देखिए खेतों में जूम रही है खेतों में आप लोग जानते हैं खेत जहां पर फसले बोई जाती है आज इसे हमें धान मिलता है, उसे खेत कहते हैं, खेतों में जूम रही है बाली या धान की बाली का आर्थ होता है अंकूर जहां पर धान के गुच्छे लगते हैं, जैसा कि चितर में दिखाया जा रहा है जानक चणक चणक चदी जो बेटी किसान की जिस तरह से चलती उसी तरह से फसल क्या हो रही जूम रही है बूंदों ने प्यार दिया बूंदे वर्षा की बूंदे बूंदों ने प्यार दिया बर्खा ने पाला है चंदा ने रूप दिया सूरज रखवाला है बर्खा याने वर्षा बारीश और चंदा ने रूप दिया सूरज रखवाला है सूरज रखवाला यानि रख्षा करने वाला फसलों को जो है कीडों से जो रख्षन देता है वो सूरज है कीडों से चाया है मंडप सी नीले वितान की वितान यानि आकाश चाया कैसी है नीले चाया है मंडप सी मंडप कैसी होती है मंडप के नीचे जाके थोड़ा अच्छा लगता है यह न वैसी जब बादल चाते है तो तो बहुत अच्छा लगता है ऐसा लगता है यह बारिश होने वाली है तो कैसी है चाया है मंडप सी नीले वितान की आकाश की चाया मंडप की समान है खेतों में जूम रही है बाली या धान की खेतों में कौन जूम रहा है बाली धान की पेड़ों पर पंची है पंची तो हम सब भी जानते हैं पंची हर वो पक्षी जो उड़ता है उसे हम पंची क है में पर चार्क शोर और मिछ का बनाया हुआ है जिससे जैसे पाणी बहर ना जाये या अधिक पाणी हुने पर वह मड को हटा दी जाती है तो पाणी बह जाता है और कम पाणी में वहwriting पर कुद के रहें ठहरा रहें इसलिए वहां पर मेड़ं बनाई जाती है है पेड़ों पर पच्छी है मेड़ों पर शोर है वंशी की टानली ये आति हर भोव है भोर याने सुभः, सवेरा श्रम का या मोती है श्रम जैसे कि हमने पहले बताया श्रम याने महनत का या मोती है श्रम का या मोती है महनत की जीत है फसलों के आचल से जरता या गीत है फसलों के आचल से आचल याने साड़ी का पल्लू आचल मतलब साड़ी का पलू लेकिन यहां पर फसलों का आचल से तो फसलों का आचल यानि जब फसले लहराती है एक दुसरे से टकराती है तो एक मधूर ध्वनी उत्पन होती है इस ध्वनी को जरता यह गीत है यानि ऐसा मधूर गीत निकलता है जिसे सुनने के बाद में हम आनंदित होते हैं सख्योसी गाती है सख्योसी फ्रेंड्स की तरह सख्योसी गाती है किरने विहान की विहान कार्थ होता है सूर्य किरने विहान की सख्योसी गाती है किरने विहान की खेतों में जूम रही है बालिय धान की मेहनत ही पूजी है जग में इंसान की पूजी जमा धन, धन को हम पूजी कहते हैं, महनत ही पूजी है, जग में इनसान की, खेतों में जूम रही है बाली यह धान की, इस तरह से हमने कविता को समझाए, अब इसे हम गीत की तरह पढ़ेंगे, देखिए, गीत किस तरह से पढ़ा जाए आपका, खेतों में जूम रही बाली यह धान की, जमक जमक चलती जो बेटी की सान की, बूंदों ने प्यार दिया बरखाने पाला है, चंदा ने रूप दिया सूरज रखवाला है, चाया है मंडप सी, नीले वी तान की, खेतों में जूम रही बाली यह धान की, पेडों पर पंची है, मेंडों पे शोर है, वंशी की तान लिये आती हर भोर है, श्रम का या मोती है, महनत की जीत है, फसलों के आँचल से जरता यह गीत है, सखियो सी गाती है किरने विहान की, खेतों में जूम रही बाली यह धान की, महनत ही पूजी है, जग में इंसान की, खेतों में जूम रही बाली यह धान की, इस परकार यह कविता समाप्त हुई, इसके बाद हम शब्द वाटी का और भाशे की और इसके बारे में पढ़ेंगे, कर दोंगे, अजके बाली का और भाशे में गंवें का और भाशे क Nejजूए, अच्वेट अवें पूब्द रहाई।